स्वागत है आप सभी का ANM 9212 भर्ती में 7189 फ्रेश सेलेक्टेड बहनों को नियुक्ति पत्र वितरण की नोटिस कब तक आएगी, कब तक नियुक्ति पत्र वितरण हो सकता है, तैयारियां कितनी हो चुकी हैं, कितनी तैयारियां शेष हैं, इस तरह के कई सारे सवाल आप सभी के मन में होते हैं। आप लोग कमेंट भी करते हैं। लगातार मुख्यमंत्री जी से या फिर उप मुख्यमंत्री जी से मिल कर के उनको प्रत्यक्ष ज्ञापन देने का कार्य भी हमारी बहनों के द्वारा और साथ में कुछ भाइयों के द्वारा भी सहयोग किया जा रहा है। लगातार ये कार्य किया जा रहा है और उसी क्रम में कल की डेट में गोरखपुर में मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन देने के लिए बड़ी संख्या में बहनें जा रही हैं, जो बहनें गोरखपुर के व आसपास की ज़िले की हैं। अगर आप सक्षम हो तो आप इस मुहिम में ज़रूर साथ दीजिए। आप सभी ने बहुत प्रयास किया है, उसी कड़ी में कुछ प्रयास हो सकता है कि कल का ही प्रयास आप सभी का अंतिम प्रयास हो। और बिल्कुल धैर्यपूर्वक हमें आग्रह करना है, निवेदन करना है मुख्यमंत्री जी से कि जल्द नियुक्ति पत्र वितरण कराया जाए, जल्द नियुक्ति पत्र वितरण समारोह की डेट आप दें। आप सभी जानते हैं कि पहले वाले जो भी नियुक्ति पत्र थे उसमें कुछ परिवर्तन किया जाना था। जो नियुक्ति पत्र मुख्यमंत्री जी के हाथों से कुछ बहनों को दिया जाएगा, वे नियुक्ति पत्र भी आप सभी जानते हैं कि दोबारा से उनको तैयार किया जाएगा। उसमें उन जिलों की जिन बहनों को दिया जाना है या फिर उन जिलों के संबंधित सीएमओ से बात करके उसमें किस प्रकार से, पिछली बार आप देखेंगे तो नोटिस जारी, उसमें लेटर जारी करके उन जिलों के सीएमओ को बुला करके मीटिंग करा करके वो नियुक्ति पत्र तैयार करवाया गया था, उनके सिग्नेचर लखनऊ में बुला करके सारी प्रक्रिया को किया गया था। तो देखिए इस बार किस प्रकार से उन सभी उन सभी प्रोसेस को किया जाता है। इसी तरह से सभी जिलेवार नियुक्ति पत्र की तैयारी होनी है। इसके अलावा स्टाफ की ड्यूटी हो गई, कुछ और भी तैयारियां होती हैं। शासन से जब अनुमति मिल जाती है किसी डेट को लेकर के तो उसी डेट के अनुसार फिर और भी कुछ तैयारियां होती हैं जो कि विभाग को करनी होंगी। इसके अलावा आप सभी जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अनुसार 5 सीटें होल्ड करके शेष सेलेक्टेड बहनों को, सभी बहनों को नियुक्ति पत्र वितरित किया जाना है। उसमें न्याय विभाग या कानून विभाग कह लीजिए, उनसे परामर्श लिया जाता है, शासन की राय ली जाती है, आयोग के द्वारा उसमें जो कुछ भी प्रोसेस किया जाना हो उसके बाद फिर अंतिम रूप से विभाग के द्वारा नियुक्ति पत्र वितरण समारोह की तैयारियां की जाएंगी। बस आप सभी ये मान करके चलें कि बहुत जल्द आप सभी को सब कुछ क्लियर होता हुआ दिखेगा, लेकिन हमें यहाँ पर कुछ भी बिल्कुल कन्फर्म मान करके नहीं चलना है। अपना जो कुछ भी हम प्रयास कर सकते हैं वो प्रयास निरंतर करते रहना है। कई ज़िलों में कुछ बहनों के द्वारा डिप्टी सीएम सर को ज्ञापन लगातार दिया गया है, उन सभी बहनों का भी बहुत बहुत धन्यवाद है। कुछ बहन कुछ बहनें लगातार कल की डेट में भी आप प्रयास कर रही थी, देखेंगे कि उनका कमेंट भी आया हुआ था, ग्रुप में भी उन्होंने मैसेज किया हुआ था। जैसे कानपुर में मुख्य और इसके अलावा एक और ज़िले में कार्यक्रम था मुख्यमंत्री जी का। तो मुख्यमंत्री जी से जनता दर्शन के अलावा किसी और कार्यक्रम में उनसे मुलाकात कर पाना या फिर प्रत्यक्ष उनको ज्ञापन दे पाना संभव नहीं होता है। उसमें बिना पूर्व अपॉइंटमेंट के कुछ वहाँ पे प्रोटोकॉल्स होते हैं, सुरक्षा प्रोटोकॉल्स होते हैं, जिसकी वजह से प्रशासनिक अधिकारी नहीं मिलने देते हैं, लेकिन प्रयास होता है।
बस अब आप सभी समझ लीजिए कि भर्ती आपकी लगभग अंतिम चरण में है। और कल एक कमेंट देखिए देखिए किसी का था, हमने उनको रिप्लाई भी दिया हुआ था, उन्होंने ये लिखा हुआ था कि शायद वो किसी कोर्ट मैटर वाले हैं और उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है। तो उन्होंने ये लिखा था कि अभी नियुक्ति पत्र वितरण कैसे हो सकता है। तो देखिए, आप अपने न्याय के लिए लड़ रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि आपके साथ गलत हुआ है, लेकिन यहाँ पर जो चयनित बहनें हैं उनकी क्या गलती है? क्योंकि देखिए हमें पता है कि जितने भी जिन भी जिनका भी चयन नहीं हो पाता कहीं ना कहीं उन्हें निराशा होती है, कंपटीशन है, सबका सिलेक्शन हो नहीं पाता है। लेकिन यहाँ पर निराश हताश होने के बजाय हमें तुरंत दूसरी भर्तियों की तैयारी में जुट जाना चाहिए। और सिलेक्टेड जो बहनें किस मानसिक पीड़ा से कई महीनों से गुजर रही हैं, आप उनकी मानसिक परिस्थिति को देखिए कि उनकी कोई गलती नहीं है। उन्होंने मेहनत किया, दो दो परीक्षाएं पास की, उसके बाद आगे डीबी कराया गया, जिला प्रेफरेंस करवाया गया, सब कुछ हो चुका है। नियुक्ति पत्र मिलते मिलते कुछ घंटे पहले ये पता चलता है कि नियुक्ति पत्र वितरण नहीं हो पाएगा सुप्रीम कोर्ट के आदेश के कारण। उसके बाद फिर आप देखेंगे फिर से कोशिश की जाती है, फिर से मेहनत किया जाता है, चाहे आयोग के सचिव सर से मिलकर के, चाहे मुख्यमंत्री जी से मिलकर के, लगातार की कोर्ट की सुप्रीम कोर्ट में मजबूत पैरवी की जाए। और उसके बाद आप देखेंगे माननीय सर्वोच्च न्यायालय में फाइनली जो है शासन के स्तर से या आयोग के स्तर से सुनवाई कराई जाती है और उसमें कोर्ट ऑर्डर भी आता है और अब जाकर के नियुक्ति पत्र वितरण होने वाला है। तो इस प्रक्रिया में सभी को साथ देना चाहिए। आने वाले समय में अगर शासन की मंशा होगी तो नई भर्ती का विज्ञापन भी देखने को मिलेगा जल्द ही। इसके अलावा प्रोविजनल की भी बहनें हैं, अभी उनकी आगे की प्रोसेस होनी है, उनकी फाइल विभाग को भेजी जाएंगी, उसके बाद जिला प्रेफरेंस, जिला आवंटन, जो कुछ भी प्रक्रिया उसमें होना है, हर जिले में कुछ ना कुछ सीटें उसमें छोड़ी गई हैं। तो देखिए जिला प्रेफरेंस लेकर के ही जिला आवंटन होना चाहिए, जैसे फ्रेश बहनों का हुआ है। बाकी किसी भी तरह के नकारात्मक जो कुछ भी कहीं से भी कोई भी बातें की जाती है या बातें आपको सुनने को मिले, उनको आप इग्नोर किया करें। अभी जिन फ्रेश बहनों को नियुक्ति पत्र मिलेगा, आप सभी जानते हैं कि उनके सेंटर के साथ उनको मिलेगा, तो आपको किसी भी तरह के अफवाहों पर तो बिल्कुल ध्यान नहीं देना है। पहले क्या कैसे होता था उसको छोड़िए आप। अब यहाँ पर जब जब सब कुछ पारदर्शी तरीके से किया जा रहा है तो आपको भी शासन पर, सिस्टम पर भरोसा रखना होगा। आप देखेंगे बीच बीच में, और इसके पहले भी जब नियुक्ति पत्र वितरण होना था तो उसमें कौन सा ब्लॉक चाहिए उसके लिए बुला करके पहले से आधी चीज़ें, देखिए सब चीज़ें मैं खुल कर नहीं बोल पाता हूँ, लेकिन आप लोग चीज़ों को समझते हैं, तो आप सभी जागरूक रहिए। प्रोविजनल की बहनें भी परेशान ना हो, आप लोग भी आयोग में जाकर के सचिव सर से बीच बीच में मिलते रहें, उनसे निवेदन करते रहें कि सर जो कुछ भी उसमें थोड़ा बहुत कार्य बचा, क्योंकि उसमें कुछ बहनें अभी भी शेष रह गई हैं जिनका डीबी नहीं हो पाया था, उसमें दोबारा से मौका मिलता है, उनको बुलाया जाता है। उसके बाद जब कंप्लीट डीबी का कार्य दोबारा से हो जाता है प्रोविजनल की बहनों को, कुछ बहनें विदहेल्ड वाले भी हैं, आप लोग भी जाकर के सचिव सर से बीच में मिल लीजिए कि सर हमारी भी नोटिस जारी करके या फिर हमारे जो कुछ भी उसमें डिसीजन लिया जा रहा है आपके स्तर से, उस पर भी डिसीजन लेकर के हमारी भी जो फाइल है या फिर हमारी भी जो उसमें प्रोसेस उसको भी आगे बढ़ाया जाए।
और कल की डेट में जनता दर्शन कार्यक्रम में जो भी बहनें आप सहयोग कर सकती हैं या फिर जो भी भाभी जो भी जो भी भाई बंधु आप सहयोग कर सकते हैं, अभिभावक आप ज़रूर सहयोग करिएगा। और जो कुछ भी उसमें जो लोग भी उसमें जाने वाले हैं आप उनसे संपर्क कर लें। ग्रुपों में मैसेज किया जा रहा है, आप देख लीजिएगा। बाकी जनता दर्शन कार्यक्रम गोरखनाथ मंदिर गोरखपुर में लगता है और आप सभी जानते हैं कि सुबह जल्दी पहुंचना होता है, पाँच बजे तक या फिर लेट से लेट छः बजे तक पहुंच जाना होता है सभी को। और जिन बहनों को अंदर जाना होता है, जनता दर्शन कार्यक्रम में बैठना होता है, उन्हें थोड़ा और जल्दी समय पर पहुंचना होता है। कुछ ही बहनों को अंदर प्रवेश मिल पाता है, लेकिन जितने भी अधिक से अधिक संख्या में आप सभी सहयोग कर सकें गोरखपुर व आसपास की जिलों के लिए ये सूचना है। और जो भी नज़दीक की बहनें हैं आप इस मुहिम का ज़रूर हिस्सा बनिए। अगर आप सक्षम हो अपने किसी अभिभावक के साथ में, गार्जियन के साथ में, पेरेंट्स के साथ में, या फिर आप किसी अभिभावक को ही आप भेज सकते हैं जो सक्षम हो आने में। बाकी देखिए, मैं एक चीज़ फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि शासन स्तर से या फिर मुख्यमंत्री जी के स्तर से लगातार जो है ये कोशिश है कि अब जो भी इसमें नियुक्ति पत्र वितरण होना है उसको जल्द करा लिया जाए, लेकिन कुछ तैयारियां होती है जिसमें थोड़ा समय लगता है और उसी की वजह से ये समय लग रहा है। लगभग आपका ये सप्ताह बीत रहा है, हो सकता है इसके आगे भी एक दिन, दो दिन, तीन दिन का समय और लगे। और आप सभी जानते हैं कि पिछली बार भी ऐसा हुआ था कि छुट्टियों के दिन भी कार्य किया गया था, तो इस बार भी ऐसा हो सकता है कि जिस दिन छुट्टियां हों उस दिन भी कार्य होता रहे, ताकि जल्द से जल्द जो है नियुक्ति पत्र वितरण समारोह का आयोजन हो सके। बाकी आगे की जो भी जैसे भी अपडेट मिलेगी आप सभी को तुरंत उसकी जानकारी देते रहेंगे। धन्यवाद।